Hello everyone, welcome back to my channel. और आप लोगों के काफ़ी कमेंट आ रहे थे और जैसा कि मैंने बताया था आपको कि मैं कुछ दिन बिज़ी रहूँगी तो वीडियोस अपलोड नहीं हो पाएगी और आपके कमेंट्स भी मुझे काफ़ी आए तो मैं रिप्लाई नहीं दे पाऊँगी। एंड फाइनली आज का जैसे मैंने ऐलान किया था आपसे कि हाँ तीन तक मैं फ्री हो जाऊँगी and I am almost free. तो अभी आपको कोई डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो। एक क्वेरी जो मुझे बहुत ज़्यादा आ रही है वो ये है कि क्वेरी ये है कि मैम एग्ज़ाम कब तक होगा। तो अभी मैं जो बताने वाली हूँ आपको वो स्पेशल बीएड, डीएलएड का और जो आपका बीएड ओडीएल है उन तीनों का ही बता रही हूँ। और हाँ, एक चीज़ और भी बार बार पूछ रहे हैं मैम, अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं क्या? तो मतलब प्लीज़ वीडियो को अच्छे से देख लीजिए आप, क्योंकि सेम क्वेश्चन बार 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 आंसर करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो आप अगर वीडियो देख लेते हैं तो आपके काफ़ी डाउट्स वैसे ही क्लियर हो जाएंगे। तो ये स्पेशल बीएड वाला पीडीएफ मैंने अभी ओपन नहीं किया है, तो अभी इसी के अंदर मैं इसको इंक्लूड करके बता देती हूँ। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पंद्रह तारीख से फॉर्म भरे गए थे आ, उसके स्पेशल बीएड के, मतलब बाकी तो सोलह I think सोलह या सत्रह को शायद आउट हुए हैं। वैसे ऑफिशियली जो हमारा जो नोटिस में था वो पंद्रह से था, और जो हमारा ये बीएड का था और डीएलएड का था ये अठारह से था, और ये भी एक्सटेंड होके I think दो तीन दिन बाद ये जो है फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हुए हैं। तो लास्ट ईयर का अगर हम अप्रॉक्सीमेटली देखें तो देखो, जैसे मैं अदर यूनिवर्सिटीज़ के भी बनाती हूँ जो वीडियोस है, तो होता ये है कि 25 से 30 दिन का गैप होता ही होता है आपके एग्ज़ाम की लास्ट डेट फॉर्म भरने की, और उसके बाद 25 से 30 दिन आपका गैप होता ही होता है कि आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो लास्ट टाइम क्या हुआ था, जो 4 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम हुआ था और 2022 में ये आपका एग्ज़ाम हुआ था। फॉर्म आपके निकले थे ग्यारह अक्टूबर से और वो नवंबर तक चले थे। मुझे एग्जैक्ट डेट याद नहीं है, बट मुझे इतना ध्यान है कि चार दिसंबर को आपका एग्ज़ाम हुआ था और लगभग एक महीने बाद आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो गया था चार दिसंबर को। और यहाँ एक चीज़ मैं और क्लियर कर दूँ, जो आपका रिज़ल्ट है, अभी आप पूछोगे कि मैम रिज़ल्ट कब तक आता है, तो रिज़ल्ट भी आपका एक महीने के बाद ही आता है, ठीक है। तो अभी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर 18 से आपके फॉर्म भरने स्टार्ट हुए हैं अकॉर्डिंग टू नोटिस, वो तो हमें पता है कि थोड़ा सा डिले होके हुए हैं, तो अगर 18 से हुए हैं तो 18 फैब आप लगा लो, ठीक है। तो 18 तक तो आपके फॉर्म चलने वाले हैं और 15 से 15 आप स्पेशल बीएड वाला लगा सकते हो और डीएलएड और बीएड का ये लगा सकते हो। तो अभी आप ये लगा लो कि आ, मार्च के स्टार्टिंग में, ठीक है, स्टार्टिंग या मिड ऑफ मार्च में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा। इतना पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्योंकि सारी चीज़ें अरेंज करना उसमें टाइम लगता है ना कि, और फिर आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होना है तीनों का ही, स्पेशल बीएड, डीएलएड और बीएड ओडीएल का। और काफ़ी लोग पूछ रहे हैं सेंटर कहाँ पड़ेगा, भाई इसमें मैं कैसे बता सकती हूँ सेंटर तो देखो अब क्या आता है वो जिस हिसाब से देंगे सेंटर।
जहाँ पे ही सेंटर आएगा वहाँ पे जाके आपको एग्ज़ाम देना है। तो ये क्वेरी आ रही है तो आप ये लगा के चलो एक महीना है आपके पास, ठीक है। फॉर्म भरने से लेके लगा रहे हो, जैसे अठारह से लगाओगे तो दो महीने हैं, और बाकी लास्ट डेट से लगा रहे हो तो एक महीना है, और मार्च तक, मार्च मिड ऑफ मार्च तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। और बाकी फर्दर अगर कुछ प्रोसेस रहेगा जो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, और इनकेस अगर पहले होता है तो वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगी। तो प्लीज़ चैनल पे बने रहना, और होप आपका डाउट क्लियर हो गया है, तो इस चीज़ को बिल्कुल भी परेशानी ना ले। और मैंने जैसे कि बताया आपको कि अदर यूनिवर्सिटीज़ में भी सेम प्रोसेस है, तो इतना टाइम लगता ही लगता है, हर यूनिवर्सिटी में लगता है, ठीक है। और बहुत रेयर यूनिवर्सिटी है जो पंद्रह बीस दिन का टाइम देती है, बहुत रेयर होते हैं ऐसे केस की पंद्रह दिन, दस दिन, बीस दिन। बट मैंने मोस्टली का बनाया, जैसे इग्नू है काफ़ी जल्दी कंडक्ट करा लेता है एग्ज़ाम, ठीक है। इस बार भी काफ़ी जल्दी कंडक्ट करा लिया था एग्ज़ाम। तो बारह को फॉर्म निकले थे, थर्टी फर्स्ट लास्ट डेट थी दिसंबर, और बारह दिसंबर को फॉर्म आउट हुए थे और सात तारीख को एग्ज़ाम ले लिया था, ठीक है। तो वही लगा लो, आप फॉर्म भरने की डेट से लगाओ, तो फॉर्म भरने की डेट से अगर आप लगाओगे तो एक महीना आपको मिलता ही मिलता है, ठीक है। एक महीने बाद आपका एग्ज़ाम जो है वो हो जाता है। तो इस तरीके से आप इसको आइडिया ले सकते हो। सो होप आपको लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। कोई अगर आपका कमेंट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर देना, और नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.